अस्सलाम guys, welcome to Abood Vlog. Sorry ये कंटेंट काफ़ी लेट हो गया है, तो थोड़ा सा बिज़ी था मैं, तो मुझे टाइम नहीं मिला बनाने का। तो welcome back to Abood Vlogs. उम्मीद करते हैं कि आप हमारी वीडियोस देख रहे होंगे और इससे फ़ायदा उठा रहे होंगे। ये वाली भी वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है और ये वीडियो पिछली वीडियोस के साथ ही रेलिवेंट है। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे what are the documents required before coming to Dubai for job hunt. मतलब एज अ Professtional जो है, अगर आप dubai job सर्च करने आ रहे हैं तो कौन कौन से documents आपके पास होने चाहिए, कौन कौन सी डॉक्यूमेंट attestation आपकी डिग्रीज़ पर होनी चाहिए, ताकि अगर आप इधर आएँ तो आपका प्रोसेस स्मूथली चल जाए और आपको आगे मसला ना हो। तो अभी हम बात करेंगे यहाँ पर दो चीज़ों के बारे में। एक है कि आपको आपकी होम कंट्री में डायरेक्टली job मिल जाए और आप उनके वीज़े पे यहाँ पे ट्रैवल कर रहे हैं, और सेकंड है कि you are coming here on visit visa and searching for a job, कि आप विजिट वीज़ा पे इधर आ रहे हैं और इधर आके job ढूंढ कर रहे हैं। तो जो पहला केस है जिसके अंदर आपको आपकी होम कंट्री के अंदर ही कंपनी जो है आपको job ऑफर लेटर भेजती हैं, उस केस के अंदर एक स्टेप ज़्यादा है, बाकी स्टेप सेम है। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको करनी है डिग्रीज attestation. अब इसका फॉर्मेट क्या है, मतलब इस प्रोसेस के अंदर मैं आपको आउटलाइन बता देता हूँ। सबसे पहले आएंगी आपकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से degree attestation, उसके बाद आपकी कंट्री की Ministry of foreign Affairs से आपकी degree टेस्ट होंगी। थर्ड है कि आप लोग UAE embassy जो कि आपकी कंट्रीज़ के अंदर ही है वहाँ से आप अटेस्ट करवाएंगे। और फोर्थ, आपको प्रोटेक्टर लगवाना पड़ेगा। ये बेसिकली एक स्टैम्प होता है जो कि गवर्नमेंट आपको लगा के देती है कि यस you are eligible और आप बाहर के मुल्क जा रहे हैं कहीं पर job करने के लिए। तो ये चार चीज़ें हैं। degree attestation, अगर आपने मास्टर्स किया हुआ है, बैचलर्स किया हुआ है, या आप कोई भी जो है white collar job सर्च करने आ रहे हैं, तो जो आपकी सबसे लेटेस्ट degree है ना, वो आपको अपनी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट जो आपको वो degree इशू करता है उससे अटेस्ट करवानी पड़ेगी। अगर मैं पाकिस्तान की बात करूँ, जैसे हायर एजुकेशनल काउंसिल है, HEC है, आप अपनी डिग्रीज HEC से अटेस्ट करवाएंगे। पाकिस्तान में तो ये एक महीने का प्रोसेस है, इंडिया का मुझे आइडिया नहीं है, तो आप अपने ही जो जिस एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से आप पढ़ रहे हैं वो जिससे एफिलिएटेड है बोर्ड, उस बोर्ड का वहाँ पे स्टैम्प होना चाहिए। इस प्रोसेस के बाद होगा आपके पास attestation from Ministry of Foreign Affairs. Ministry of Foreign Affairs तब तक स्टैम्प नहीं करती जब तक आपकी एजुकेशनल बोर्ड जो है वो उसके ऊपर स्टैम्प ना कर दे, वो आपने लाजमी टेस्ट करवाना है। उसके थर्ड स्टेप आता है जब आपने बोर्ड से भी टेस्ट करवा लिया, आपने UAE embassy से टेस्ट करवाना है। UAE embassy तब तक टेस्ट नहीं करती जब तक इन दोनों के स्टैम्प्स आपकी degree के ऊपर attestation के ना हो। उसके बाद जब आपने UAE embassy का टेस्ट करवा लिया तो ये एक ग्रीन स्टैम्प होता है या रेड स्टैम्प होता है, I am not confirm, but इन दोनों में से कोई एक होता है, वो आपको करवाना पड़ेगा। जब ये तीनों चीज़ें हो जाएंगी, जिस कंपनी ने आपको job ऑफ़र किया है वो आपको एक ऑफ़र लेटर देगी। वो जो ऑफ़र लेटर है और उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं वो सारा आप प्रिंट करेंगे और अपनी ये डिग्रीज attestation के साथ अपना पासपोर्ट लेके जाएंगे अपनी गवर्नमेंट के दायरे के पास, Pakistan में तो इसको जो है ओवरसीज़ पाकिस्तानी का कोई ऑफिस था उसको बोलते थे, वहाँ से आपने प्रोटेक्टर लगवाना है। प्रोटेक्टर बेसिकली एक स्टैम्प होता है वीज़े की तरह, जो कि आपकी कंपनी सॉरी आपकी कंट्री आपको लगा कर देती है कि ये लड़का, ये बंदा या ये बंदा जो बंदी जो है ये पाकिस्तान से बाहर job के लिए जा रही है और इसके पास ये कि वैलिड ऑफ़र लेटर है। ठीक है, ये हो गया उसका प्रोसेस। दूसरी चीज़ होती है, इसके नुकसान क्या है अगर आप नहीं करते वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। उसके बाद होता है कि आप विजिट वीज़ा के ऊपर इधर job सर्च करने आ रहे हैं। इसमें सिंपल 3 स्टेप हैं। आपकी एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से degree attestation, उसके बाद MOFA Ministry of foreign Affairs के साथ अटेस्ट होगी, और थर्ड UAE embassy के साथ अटेस्ट। ये तीनों attestation करके आप विजिट वीज़ा लेके डायरेक्ट dubai आ जाएंगे और यहाँ पर job सर्च करेंगे। जब आप job सर्च करते हैं, प्रोसेस वही है जो मैंने आपको बताया, वही attestation का टाइम है तीनों के। अगर एक टेस्ट नहीं होगी तो दूसरा नहीं होगा, तो दूसरा टेस्ट नहीं होगा, MOFA का टेस्ट नहीं होगा तो UAE embassy test नहीं करेगी। ये तीनों attestation के बाद जब आप इधर आ जाते हैं तो जब आप job सर्च करते हैं और आपको कंपनी को यहाँ पर job दे देती है, उसके बाद कंपनी ने आपका वीज़ा अप्लाई करना होता है और आपका वीज़ा प्रोफेशनली तब तक अप्लाई नहीं होता जब तक आपके पास आपकी डिग्रीज अटेस्टेड ना हो। और यहाँ पर आने के बाद आप UAE embassy से दोबारा टेस्ट करवाएंगे और यहाँ पे आपको एक ग्रीन सिग्नल मिलेगा, या ग्रीन स्टैम्प होता है या रेड स्टैम्प होता है। मतलब जो होम कंट्री में होता है वो एक रेड स्टैम्प होगा और जो इधर आके टेस्ट होगा वो दोबारा UAE embassy से टेस्ट होगा, वो होगा ग्रीन स्टैम्प। जो तकरीबन 3 से 4 attestation के स्टैम्प्स हैं जो कि आपकी degree पे होंगी वीज़ा लगने से पहले। इसकी वजह क्या है, अगर आपके ये attestation नहीं है तो you can not be qualified as a professional, मतलब आपको एक Professtional नहीं कहा जा सकता। तो आपको जो वीज़ा कैटेगरी मिलेगी वो बड़ी लो लेवल कैटेगरी मिलेगी, मतलब आपको वर्कर का दे देंगे, किसी ड्राइवर का दे देंगे, काम आप एज अ white collar ही कर रहे होंगे और आपकी वीज़ा कैटेगरी बड़ी डिफरेंट होगी। तो उस चीज़ से बचने के लिए अगर आपको अपनी रिक्वायर्ड डेजिग्नेशन चाहिए अपने वीज़े के ऊपर तो आपको ये attestation लाजमी करवानी पड़ेगी। इसका बेनिफिट क्या है कि अगर आप यहाँ से कहीं PR apply कर रहे हैं, कहीं इमिग्रेशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं, किसी विजिट वीज़ा के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपका वीज़े का स्टेटस बहुत मैटर करता है। यहाँ पर भी जब आप कोई बैंक लोन के लिए जा रहे हैं या किसी और काम के लिए जा रहे हैं तो आपका ये वीज़ा स्टेटस बहुत मैटर करता है। बेशक आप जितना मर्ज़ी कमाएं बट आपका वीज़ा स्टेटस अच्छा नहीं है, आपको क्रेडिट कार्ड्स भी नहीं अच्छे मिलेंगे, आपको बैंक फैसिलिटीज़ भी अच्छी नहीं मिलेंगी, ये सारी चीज़ें उसके लिए आती हैं। तो उसके लिए ये प्रोसेस है कि आप जब आएँ ये सारी दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप यहाँ पर आते हैं, यहाँ पर आके भी जब कंपनी के अंदर आप ज्वाइन करते हैं, कंपनी आपको कह सकती है कि यार आप जाओ और ये degree attestation वगैरह करवा के ले आओ। तो जब ये attestation का दोबारा रिक्वायरमेंट आएगी तो आपको या तो ख़ुद अपनी होम कंट्री में जाना पड़ेगा या आप डिग्रीज भेजेंगे, वो एक हैज़ल है। उसके लिए आपको जो है दोबारा से सारा प्रोसेस एक महीना आपका ज़ाया हो जाएगा या 1.5 महीना ज़ाया हो जाएगा और कंपनी इधर किसी का इतना वेट नहीं करती। सो it's best कि जब आपने ट्रैवल करना है, सोच ही लिया है कि आप dubai ने जाना ही है, तो आप ये सारी डिग्रीज अटेस्ट करवा कर आएँ।
ओके, ताकि जब आप यहाँ पर आपको कहीं भी job मिले, कोई आपको जो है Professtional white collar job मिल रही है, तो आप इजीली अपना जो है जो आपका फर्दर वीज़ा का प्रोसेस है वो आप स्टार्ट करवा दें। तो ये आपके अपने फ़ायदे के लिए। एक चीज़ मैं आपको पॉइंट और बता दूं कि अगर ये आपने degree से अटेस्ट नहीं करवाई और कंपनीज़ आपका वीज़ा नहीं लगा रही but you are still working, तो आपको विज़िट वीज़ा दोबारा लेना पड़ेगा और वो वीज़ा जब तक एक्सटेंड होता रहेगा, जब तक आपकी डिग्रीज अटेस्ट होकर नहीं आएंगी, वो वीज़े की कॉस्ट आपको खुद बेयर करनी पड़ेगी। और यहाँ पे अगर आप सपोज़ 2 मंथ्स का आजकल विज़िट वीज़ा है जिस पे लोग आके job hunt कर रहे हैं और आपको दोबारा जो है कंपनी कहती है कि अपना वीज़ा एक्सटेंड करवाएं क्योंकि हम आपको इस तरह से वीज़ा नहीं दे सकते, तो यहाँ पे उसकी कॉस्ट डबल है, अराउंड 1100 दिरहम्स है या 1400 दिरहम्स है for 1 month extendable visit visa. तो बजाय इसके कि आप इस हैज़ल में पड़ें और इतना एक्स्ट्रा पे करें, तो it's better कि जब आपने सोच लिया कि आप Dubai job मार्केट के लिए आ रहे हैं तो अपनी कंट्री से ये सारी डिग्रीज अटेस्ट करवा कर आएँ। चौथी चीज़, अगर आप स्किल्ड लेबर नहीं है, स्किल्ड क्लास नहीं है, जिस तरह आप white collar job नहीं है, अगर आप और jobs वगैरह करने आ रहे हैं, उसका केस डिफरेंट है। मेरा नहीं ख्याल उसमें आपको ये सारी डिग्रीज attestation वगैरह कुछ नहीं चाहिए, क्योंकि वो वीज़ा कैटेगरी लेबर क्लास होती है। तो लेबर क्लास के अंदर जो है आपको ये चीज़ों की किसी की टेंशन लेनी नहीं है, मतलब कोई degree attestation नहीं करवानी, कुछ नहीं करवानी है, आपको यहाँ पर आना है। हाँ, सिर्फ एक चीज़ है, प्रोटेक्टर आपको लगवाना पड़ेगा। मतलब अगर आपको यहाँ से कोई लेबर, कोई कारपेंटर, कोई ड्राइवर, कोई किसी चीज़ का वीज़ा दे रहा है, तो अगर आप पाकिस्तान से आ रहे हैं तो आपको प्रोटेक्टर लगवाना पड़ेगा। बट अगर आप वीज़ा के ऊपर आके यहाँ पे job सर्च कर रहे हैं, और jobs की मैं बात कर रहा हूँ जिसमें taxi drivers, hotel staff, management staff, सफाई वाले और ये लेबर स्टाफ और ये कंस्ट्रक्शन कंपनी में काम करने वाले, कोई भी है, अगर वो आ रहा है तो उसको यहाँ पर आके किसी attestation की ज़रूरत नहीं है, वो सिंपल अपने पासपोर्ट के ऊपर आ सकता है। तो उसको जो यहाँ पर वीज़ा मिलेगा वो लेबर वीज़ा का होगा, वो लेबर क्लास का वीज़ा होगा। उसके ऊपर एक डिफरेंट लॉज और चीज़ें अप्लाई होती हैं, उस पर जो एक white collar एजुकेटेड जो लॉज हैं वो अप्लाई नहीं होते। तो ये दो फैक्टर्स हैं। तो it means अगर आप एजुकेटेड हैं और यहाँ पर job सर्च करने आ रहे हैं तो you have to attest all of your degrees which I have told you. और हाँ, ये नहीं कि आपने सारी डिग्रीज करवानी है, लेटेस्ट degree करवानी है। मतलब अगर आपके पास लेटेस्ट मास्टर्स degree है, खाली वो UAE embassy से टेस्ट होगी। If you have latest only bachelor's degree, तो खाली बैचलर्स degree टेस्ट होगी। और अगर कोई ACCA है, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, तो आपका जो अप्रोप्रिएट बोर्ड है उससे आप वो degree अटेस्ट करवा के आएंगे। और वही अगर आपको ऑफ़र लेटर आ गया और आप उसके ऊपर ट्रैवल करना चाह रहे हैं तो सिंपल एक चीज़ है कि आपको प्रोटेक्टर एक्स्ट्रा लगवाना पड़ेगा। और ये वाली जो हैज़ल है, जो आपने ये जो attestation वगैरह करवानी है, आपको सारी करवानी पड़ेंगी। तो उम्मीद करते हैं कि ये भी वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होगी आपके लिए और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। आपको कोई भी क्वेश्चंस हों, कोई क्यूरीज हों, कोई कुछ हो, आप मुझे जो है टेक्स्ट कर सकते हैं। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में अपना ईमेल वगैरह मेंशन कर दूंगा, तो कोई भी चीज़ आप मुझसे डायरेक्टली रीच कर सकते हैं, तो I would be available for you to help. और thank you so much, thank you watching for Abood Vlogs. फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक अगली वीडियो में एक न्यू इन्फॉर्मेटिव Topic के साथ। Thank you, bye bye.